दुनिया भर में अर्बों लोग हैं, जो खुद को इसाई करते हैं। उनका मानना है कि यीशु क्रूस पर मरे और कबर से पुनर जीवित हुए और स्वर्ब में चड़े। पादरी इसाईयों से कहते हैं कि यदि आप मरने के बाद यीशु पर विश्वास करते हैं, तो यीशु आकर आपको पुनर जीवित करेंगे और आपको स्वर्ब में ले जाएंगे। कबरों में अर्बों लोग फिर से जीवित होने की प्रतीक्षा कर रहे हैं, जिनकी मृत्यु पिछले 2000 वर्षों में हुई थी। एक भी व्यक्ती मृत्कों में से जीवित नहीं हुआ, कोई भी इस कुनरुथान पर सवाल नहीं उठा रहा है और कोई सबूत नहीं मांग रहा है कि वे सिर्फ विश्वास कर रहे हैं, इसलिए मैं जाज कर रहा हूं कि यीशु शायद ही कभी पुनर जीवित हुए या नही अब मैं आपको यीशु का ताबूत और उसकी हड्या दिखाने जा रहा हूँ, हमें शुरू करते हैं यह यीशु के खोए हुए मकबरे के बारे में एक वृत्थ चित्र है, यह 30 साल पहले पाया गया था, लेकिन जनता से छुपाया गया था यह यीशु के पारिवारिक मकबरे पर सिमचार जैको बोविसी द्वारा बनाई गई मून वृत्थ चित्र का तमिल अनुवाद है उन्होंने 2007 में वृत्थ चित्र बनाया जेम्स कैमरून, अफ्तार फिल्म निर्देशक यीशु वृत्थ चित्र के पारिवारिक मकबरे का निर्मान किया मैथ्यू का सिसमाचार बताता है कि यीशु के शरीर को ले जाया गया और गुप्त रूप से दफनाया गया आप इसे यीशु के चित्रों में देख सकते हैं कई चर्चों में 1980 में एक निर्मार कंपनी जेरूसलम शहर में एक बड़ी कंक्रीट की इमारत बनाने के लिए खुदाई कर रही थी और अचानक उन्हें कुछ संदिग लगा एक छोटी सी गुफा मिली थी और बच्चे गुफा के पास खेल रहे थे बच्चों ने बड़ों से कहा कि कुछ प्राचीन और रहस्यमय है लेकिन किसी ने इसकी परवाह नहीं की इस मामले में बच्चे की मार ने काफी दिल्चस्पी दिखाई उन्होंने पुरातत्व विभाग को जानकारी दी कि यहां एक बेहत प्राचीन मकबरा है पुरातत्व टीम को कॉल करने वाली पहली शक्स है रिविका मौज पुरातत्व दल ने मकबरे के प्रवेश ध्वार पर विशेश चिन्ह की पहचान की और सोचा कि यह एक बहुत प्राचीन और महान खोज है और वे विस्तरित विशलेशन करना चाहते थे टीम अंदर गई तो दंग रह गए यह एक अकेला मकबरा नहीं है उन्हें गुफा के अंदर दस कबरे मिली आप मकबरे का उपरी द्रिश देख सकते हैं ठृपया ध्यान से देखें उन्हें अंदर छा बड़ी गुफाय और दस ताबूत मिले पुरातत्व दल ने सभी प्रतियों को राश्ट्रिय संरहाले में स्थानांतरित कर दिया वैज्यानिकों ने खोजबीन शुरू की और उन्हें यीशु का ताबूत मिला वे चौंक गए यह यीशु के ताबूत का पाश्व द्रिश है यह यीशु के ताबूत के सामने का द्रिश है आप हिब्रू में ताबूत पर लिखा हुआ यूसुफ का पुत्र यीशु देख सकते हैं ताबूत पर एक पवित्र क्रोस चिन्ह भी उकेरा गया है खृपया ध्यान से देखें इसा की माता मरियम का मकबरा भी मिला था यीशु के भाई मत्ती का मकबरा भी मिला था यीशु के भाई जोस की कबर भी मिली थी एक अन्य ताबूत जोसेफ के जेम्स सन्शीर्शक के साथ मिला था वहाँ यीशु का भाई है फिलिप का सुसमाचार बताता है कि यीशु मेरी मेगरलीन को चुमते थे तो वहाँ उसकी पत्नी हो सकती है फिलिप के सिस्माचार में उसके नाम का उलेख मरियम के रूप में किया गया था कृपया यीशु की पत्नी मरियम के मकबरे को ध्यान से देखें मेरी मेगरलीन का नाम ग्रीक में लिखा गया था क्योंकि वह एक यूनानी महिला थी उन्होंने यीशु की हड़ियों और मेरी मेगरलीन की हड़ियों पर दी ए ने परीक्षन किया और पुष्टी की कीवे भाई और बहन नहीं है तो वह एक पत्मी या प्रेमी होनी चाहिए गणित के एक प्रोफेसर ने प्राइक्ता की गणना की कि यह यीशु का असली मगबरा है ने की इसी नाम का कोई दूसरा विक्ती संभावना है कि यह यीशु की कब्र है 99.99% है यदि आप अभी भी विश्वास करना चाहते हैं कि यीशु आपको बचाएंगी तो उसकी हड्डियों को देखे और फिर से सोचे